सभी लोगों का स्वागत है ऑप्शंस फॉर Tomorrow के इस ऑफिशियल चैनल पर। और आज Option Chain Analysis video, market में एक बहुत बड़ा चेंज दिखाई दिया, 130 प्लस पॉइंट्स का गैप डाउन, एक बड़ा गैप डाउन दिखाई दिया। हालांकि गैप डाउन के चलते मार्केट ने एकदम से RSI बहुत ज़्यादा ड्रॉप किया और वहां से एक रिवर्सल लेने की कोशिश की। अगर आपने 80-23 वाली स्ट्रैटेजी वाली वीडियो देखी होगी यूट्यूब पर ऑप्शंस फॉर Tomorrow की, तो ये एक बहुत अच्छा मौका था कॉल साइड में एंट्री बनाने का और प्रॉफिट बुक कर लेने का। मार्केट का डायरेक्शन नहीं पता है, बस RSI के चलते कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा ड्रॉप था, तो एक छोटा सा रिकवरी बनती थी और रिकवरी बनी। अब मार्केट को समझने की कोशिश करते हैं एक्चुअली में मार्केट में क्या हुआ है। पहले तो आप दो दिन का ये आप ट्रेंड देखो कि मार्केट पॉज मोड में रही दोनों दिन, और जो कहीं ना कहीं मार्केट अपनी स्ट्रेंथ को लगातार खो रही थी। RSI में भी आप देखो तो कहीं ना कहीं आपको नजर आएगा एक स्ट्रेंथ डाउन जा रही थी और मार्केट ऊपर कोई मूव नहीं ले रही थी। दो दिन से एक साइडवेज मूवमेंट था और आज शायद ये स्ट्रेंथ खोने का आज दिन था और ये स्ट्रेंथ मार्केट खो चुकी है। फिलहाल अब क्या फर्दर चेंजेस आ सकते हैं, अब क्या सपोर्ट्स, क्या लेवल्स हो सकते हैं। फिलहाल मार्केट आज थोड़ी सी बियरिश लग रही है अभी फिलहाल। अब ऑप्शन चेन में चलेंगे और दोनों चीज़ों को चेक करेंगे। NIFTY बैंक को देख लें, NIFTY बैंक ऑलमोस्ट रिकवरी दोनों पॉइंट लिए और वापस भी आ गई। यहाँ पर भी BANK NIFTY में भी सेम सिनेरियो कहीं ना कहीं दिखाई दिया था। एक स्ट्रेंथ जो है मार्केट कहीं ना कहीं लगातार खो रही थी और आज उसका परिणाम भी दिखाई दिया। तो चलिए बिना किसी देरी के ऑप्शंस चेन खोलते हैं फटाफट। सबसे पहले NIFTY का ऑप्शन चेन, सबसे बड़ा रेजिस्टेंस विद ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है 1,14,000 के आसपास, 19,800 पर। ओके, और अगर एक सपोर्ट फिलहाल ढूंढने की कोशिश करें 1,74,000 के आसपास 19,700 का एक सपोर्ट दिखाई दे रहा है। अब बात करते हैं कि क्या मार्केट में चल रहा है। फिलहाल 19,700, 19,800, बट मार्केट उससे भी नीचे है। Let's check. फिलहाल मार्केट 19,700 के आसपास है और 700 के नंबर्स जो अभी ऑप्शन चेन में कह रहे हैं वो कह रहे हैं कहीं ना कहीं फिलहाल एक सपोर्ट बनाने की कंडीशन में। किस बात पर हम बोल रहे हैं, 98,000 के आसपास चेंज इन वाई है और कॉल राइटिंग को अवॉइड नहीं कर सकते, 74,000 समथिंग है। थोड़ा सा हमें NIFTY के लिए वेट करना चाहिए। अभी 700 मार्केट पहुंचा नहीं है, मैं 700 पहले मार्क कर लेता हूं, काफी इंपॉर्टेंट लेवल है फिलहाल।
अब बात करें अगर 700 की और 800 की, 800 को मार्क कर लेता हूं। फिलहाल 800 तो एक रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है जो हमने ऑप्शन चेन में देखा 19,800 पर, लेकिन 23,000 का ही चेंज इन वाई दिखाई दे रहा है यहाँ पर माइनस में। तो फिलहाल एक रेजिस्टेंस 750 पर भी दिखाई दे रहा है। तो 750 पे अगर रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है तो रेजिस्टेंस बैंड अगर NIFTY में बनाते हैं तो कहीं ना कहीं ये बैंड ऑलमोस्ट एक रेजिस्टेंस बैंड दिख रहा है सेवन सेवन फोर्टी से लेके ऑलमोस्ट 775, ये एक रेजिस्टेंस जोन NIFTY के लिए फिलहाल दिखाई दे रहा है। सपोर्ट जोन अभी फिलहाल 700 पर बहुत छोटा एक सपोर्ट है, बट मुझे ऐसा लग रहा है कि वीडियो हम एंड करेंगे तो आप ये नंबर एक मिनट ध्यान रखना, 74,000 और 98,000 आसपास है। इसको रिफ्रेश करेंगे तो कहीं ना कहीं मुझे ये बढ़ता हुआ शायद कॉल राइटिंग दिखाई दे, और जो सपोर्ट आज NIFTY के लिए बने वो शायद 600 के आसपास या 650 के नीचे बने। तो थोड़ी देर वेट कर लेते हैं, इसको रिफ्रेश करके देखेंगे तो फिर देखते हैं 700 पे क्या चेंज आता है। फिलहाल यहाँ पर 74 जो है change in Y call writing में और इधर 98 है, तो ये थोड़ा सा याद रखेंगे नंबर। अब चलते हैं NIFTY बैंक पे, और NIFTY बैंक 44,250 के आसपास मूव कर रहा है। तो इस मीन्स कि 44,500 पर एक तगड़ा रेजिस्टेंस होना चाहिए, और रेजिस्टेंस तो आज खैर नीचे ही दिख रहा है 400 पर भी। Let's check in option chain, सीधे चलते हैं ऑप्शन चेन में। फिलहाल bank Nifty two lakh seven thousand highest open interest with ninety thousand change in Y at forty four thousand five hundred, also forty four thousand four hundred भी एक अच्छा रेजिस्टेंस, और वहां से मार्केट अभी फिलहाल रेजिस्टेंस ले भी रहा है 44,400 के आसपास। 1 लाख इवन 300 पर भी एक अच्छा नंबर दिखाई दे रहा है कॉल राइटिंग में, जहां पर फिलहाल अभी मार्केट 300 से नीचे है और नंबर ज़्यादा भी है, बट साथ के साथ पुट राइटिंग देखें तो वहां पर भी 1,42,000 का नंबर दिखाई दे रहा है। सपोर्ट कहीं ना कहीं 200 पर एक बहुत छोटा सपोर्ट दिखाई दे रहा है, कोई बड़ा सपोर्ट नहीं है। और सबसे बड़ा सपोर्ट अगर देखें, एक अच्छा सपोर्ट 44,000 के आसपास BANK NIFTY में दिख रहा है। फिलहाल 72,000 का कॉल राइटिंग हो चुका है 44,200 के लेवल पर, और यहाँ पर 81,000 का पुट राइटिंग है। तो ये थोड़ा सा मामला टाइट है 44,200 का। फिलहाल 44,300, 400 दोनों रेजिस्टेंस ऑलमोस्ट बनते हुए नजर आ गए और 300 टूट भी चुका है। तो अगर आप लगातार ऑप्शन चेन चेक कर रहे हैं तो लगातार आपको अच्छे रिजल्ट्स दिखाई दे रहे होंगे। अब बात करें फिलहाल 200 के आसपास, जो ऑप्शन चेन 200 पे बोल रहा है, 200 थोड़ा सा ही सपोर्ट दिख रहा है, तो शायद कहीं ना कहीं चांसेस 200 के भी टूटने के हो सकते हैं। Let's check कि कोई हमें नया अपडेट मिल जाए। 44,200 पर 77 और 83 अभी भी नंबर सेम है लगभग। थोड़ा सा तो अभी 200 को तोड़ना थोड़ा सा मुश्किल होगा मार्केट को। एक लेवल जो है 200 का मार्क ज़रूर कर लेते हैं।
लेकिन जितना टाइम उसको लग रहा है यहाँ पर आने में उतनी देर में शायद कहीं ना कहीं एक सपोर्ट, छोटा सा रिवर्सल, बहुत छोटा सा रिवर्सल यहाँ कहीं बनता है ऊपर की तरफ। क्यों? क्योंकि ये रिवर्सल कहीं ना कहीं RSI को भी मौका देगा एक रूम क्रिएट करने का दोबारा से फॉल के लिए। तो ये ध्यान रखिएगा, जब तक उधर हम पुट राइटिंग देख रहे हैं तब तक यहाँ पर कहीं ना कहीं शायद एक छोटा सा रिवर्सल लेने की कोशिश करें, और जब तक ये रिवर्सल ले तब तक कहीं ना कहीं शायद हमें फिर उसके बाद कॉल राइटिंग बढ़ती हुई नजर आ जाए। तो अब एक बार चलते हैं, देख लेते हैं कि NIFTY में क्या कोई हमें अपडेट मिला ऑप्शन चेन में और किस लेवल पर हम बात कर रहे थे, 19,700 पर। Let's check. देखिए अभी 700 टूटा नहीं है क्योंकि 700 पर पुट राइटिंग अभी भी ज्यादा है। चलिए 700 को देख लें एक बार रिफ्रेश करके। 74 और 98 के नंबर थे, 74 कॉल राइटिंग में और 98,000 change in Y put writing में। यस 78 हुआ है और पुट राइटिंग इधर भी बढ़ रही है, तो सो पुट राइटिंग थोड़ा सपोर्ट कर रही है 19,700 को। तो 19,700 को थोड़ा सा सपोर्ट की तरफ थोड़ा सा हम लेकर चलते हैं NIFTY में। तो फिलहाल 19,700 पर एक सपोर्ट जोन बनाने की कोशिश करते हैं कुछ इस तरीके से। <coughs> ये सपोर्ट जोन कहीं ना कहीं NIFTY में बनाने की कोशिश कर रहे हैं और जोन में चलिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। सपोर्ट जोन बनाने के बाद 700 के नीचे अगर हम देखें तो कहीं ना कहीं एक अच्छा सपोर्ट अगर कोई देखें तो 650 और 600 है, बड़ा सपोर्ट 600 दिखाई दे रहा है। तो इन लेवल्स के नीचे अगर हम कोई दूसरा लेवल बनाने की कोशिश करें तो कहीं ना कहीं एक सपोर्ट जोन जो है ये दिखाई दे रहा है। आप लोग ड्रॉ कर लेना ये रेंज 610 से लेके 630, बीच में जो एक सपोर्ट जोन आया है वो आया है 685 से लेके 705, और ऊपर जो रेजिस्टेंस जोन आया है वो आया है 775 टू 740। ऑप्शन चेन को देखते रहिए, 700 के जब नीचे आ जाए, अगर 700 पर हमें कॉल राइटिंग बढ़ जाए तो ही हम पुट के बारे में सोचें। हमेशा ध्यान रखिए, पिछली बार भी याद है आपको जो 500 के नीचे आ गया था बट पुट राइटिंग ज़्यादा थी तो हमने पुट में एंट्री नहीं की थी और हमने वेट किया था, फिर मार्केट ने एक रिवर्सल बनाया था और ऊपर चला गया था। अगर आप लोग रेगुलर वीडियो देखते होंगे तो वो चीज़ याद होगी, तो वो गलती ना करें, नहीं तो बहुत सारे लोगों के पुट में जो है स्टॉप लॉस हिट हो सकते हैं। यहाँ पर देखिए 44,200 के पास आसपास सपोर्ट था, मार्केट अभी जब तक नहीं इसको तोड़ने की कोशिश करेगी जब तक हमको यहाँ पे पुट राइटिंग ज़्यादा दिख रही है। I hope धीरे धीरे आपको कॉन्सेप्ट धीरे धीरे समझ में आ रहे होंगे क्यों हमें वेट करना चाहिए, कब कैसे हमें कंफर्मेशन लेना चाहिए। अगर आ रहे हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और क्या। फिलहाल 700 अभी भी नहीं टूटा है और एक बार ज़रूर 700 को दोबारा हम रिफ्रेश करके देखते हैं।
कुछ शायद अपडेट मिल जाए हमें 19,778 और 110, अभी कोई अपडेट नहीं मिला है। तो इसी तरीके से लगातार अपडेट देखते रहिएगा ऑप्शन चेन में और bank NIFTY, NIFTY बैंक दोनों को ट्रेड करने की कोशिश करिए। यह 700 सपोर्ट ले रहा है, ये तब तक नीचे नहीं जाने की कोशिश करेगा क्योंकि अब अब इधर भी देखो RSI का कॉन्सेप्ट जो अभी मैंने बताया था आपको, bank NIFTY में कहीं ना कहीं रूम बनाने की कोशिश करेगा, एटलीस्ट यहाँ तक कहीं अगर उसको फॉल लेना भी हुआ। यही सेम चीज़ अगर bank NIFTY में भी देखें तो RSI में आपको दिखाई दे रहा होगा कहीं ना कहीं धीरे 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 कोशिश कर रहा है एक रूम बनाने के लिए, और वो रूम कहीं ना कहीं यहाँ तक शायद मार्केट को लेकर आए, कहीं भी लेकर आ सकता है, हो सकता है एक कैंडल में ही RSI कहीं ऊपर चला जाए। So this is how you plans everything. और बस इसी तरीके से वीडियो को वॉच करते रहिए। और जिसको भी कॉम्बो कोर्स ज्वाइन करना हो, नीचे डिस्क्रिप्शन में वेबसाइट का लिंक दिया हुआ है, जाके ज्वाइन कर सकता है, डाउनलोड कर सकता है। बहुत जल्द मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.